क्या आप जमीन सहीद पूरा सरकारी स्कूल खरीदना चाहते हैं? तो आपको विहार के मोतिहारी का रुख करना चाहिए जरसल मोतिहारी में जमीन सहीद पूरा सरकारी स्कूल बिखता है और विहार सरकार का अंचल कार्याले उसकी म्यूटेशन भी करता है आपको मेरी बात मजाख ही लग रही होगी लेकिन मोतिहारी में ऐसा ही मजाख चल रहा है धाका प्रकर्ण में दो-दो सरकारी स्कूलों को बेश दिया गया मुदा वरांसवा में पहुंच चुका है देखे रिपोर्ट ये बच्चे कितने जतन से खेलने में मगन है उन्हें ये नहीं पता कि उनके स्कूल को बेश दिया गया है जी हाँ सरकारी स्कूल भी थोग के भाव में बेचे जा रहे हैं ये सब हो रहा है उस बिहार में जहां इन दिनों भूमी सर्वे चल रहा है ये तस्वीर है मोतिहारी जिले के ढाका प्रखंट के पचपकरी गाउं के उस्तर मादमिक विद्याले की बूर माफियाओं ने इसे विजय राय नाम के सक्स को बेज दिया है और ये तस्वीर है फुलवरिया गाउं के उस्तर मादमिक विद्याले की इस स्कूल को तो जमीन सहीद 5 साल पहले यानि 2019 में ही बेज दिया गया हैरत की बात यह है कि अंचल का रहले ने इसका म्यूटेसन भी कर दिया विधाय के कारों तक ये खबर पहुची तो मामला विधान सभा में उठा ये चाहते हैं कि इस मामले में इस चाहते हैं कि इस Lloyd मानिय मंत्री जी के संग्यान में है मानिय मंत्री जी ने करवाई करने की बात कही है हम यह चाहते हैं कि इस मामले में संबंदित अंचला अधिकारी संबंदित करमचारी और संबंदित C.I. और क्रेता बिक्रेता के रुद प्रास्मी की तरजो चुकी भावन बना हुआ हाई स्कूल का है उसका जे मावनदी कैसे काइम हो सका है मामला विधान सभा में पहुचा तो अपसरों के हाथ पाउ फुले कारवाई की बात कही जाने लगी संबंदित C.O. से लेकर निवंदन अधिकारी और जमिन बेशने वाले से लेकर खरीदने वाले तक पर F.I.R. की तैयारी है का जाता है कि बिहार से लेकर ने कभी ताज महल संसतभवन और लाल किले को बेज दिया था मोतिहारी में सरकारी स्कूलों को बेचा जा रहा है फुलवर्या की ये जमीन बासमती चौधूर में 1942 में स्कूल के लिए दान दी थी 2019 में बासमती चौधूर के बन सच ससी भुसन परशाद में 2019 में अब उठेंगे सवाल महिकने से भी है कि 2019 में जब जमीन सहीत पुरे स्कूल को बेज दिया गया तो 2021 में इसकूल को उत्करमित कर उस्तरमादमिक कैसे बना दिया गया कुछ ऐसे ही कहानी पचपकड़ी के उस्तरमादमिक विद्याले की है साफ है बिहार में सिस्टम के समानांतर ही भुमाफियाओं का सिस्टम चल रहा है एक तरफ बिहार में जमीन का सरवेशन हो रहा है दूसी तरफ सरकारी स्कूलों की जमीन का भग्चन हो रहा है यहां के जाज़ कदाबिकारी का ये पधन है कि अंचल कर जाले और लिबंधन कर जाले से गल्ती हूई है और उन्हों के विरुद करवाई होगी सबसे मज़े की बात यह होगी कि आने वाले समय में यह पता लगेगा कि आखिर इसके लिए कौन से जोसी है मोटीहारी बिहार से धनांजय कुमार तिभी फोटीफाई और इसी ख़बर पर और भी ज़ार जोनकारी की लिबारे सही होगी धनांजय फोन लाइं प्यों महाई से बड़ी मुंकारू करेंगे धनांजय देखिए एक तरफ बिहार में तमाम मामले ऐसे निकल के सामने आते हैं जो चोकाज भी जाती है हो और ऐसा लगता है के भीहार में मजाब चल रहा हूँ जो है वह सवास्ते में वस्ता की हो या अफीर एक निया मामले सामने आया है रिकार्य स्कूल खरीतने का या निक अगर आप सरकार्य स्कूल खरीतना चाहते हैं और उसमें भी भवन और उसमें भी मजे की बात है कि लड़के और लड़कियां बतोर उसमें पढ़ती हैं और सिख्षक भी आते हैं, पढाई करते हैं, पढाई जाते हैं और वैसे संचालित विद्याले की भवन को भू माफियाओं के साथ गाट से अधिकारियों के द्वारा खरीद विक्री भी कर दिया गया उसका म्यूटेशन भी कर दिया गया लेकिन सबसे मज़े की बात है अंकिता कि इसमें जो मुतियारी के एडियम का जो कथन है कि दोसियों के विरुद करवाई की जाएगी और और सबसे उन्होंने ये बताया कि अंचल कर जाला और निबंदन कर जाले तो इन्हों के विरुद करवाई की जाएगी लेकिन जो खरिद फोक जो लोग जो किये हैं बंदरबाट किये हैं जमीन को सरकारी विद्याले के भवन को भी और लेकिन देखने की बात यह होगी कि वाकई यह सिर्फ कथन है या इस यह जो एस्टेटमेंट है उनका धरातल पर दिखने को मिलेगा आपका बहुत दो शुक्रिया तमाम जौनता के लिए नजब राखी रखेगा हूं आपसे अप्डेट भी लेते रहेंगे तो साफकार पर कहार जाए देखिए बिहार एक ऐसी चुगा जहां पर खुबसूर्ती तो है ही लेकिन तमाम ऐसे मुद्धे हैं जो निकल कर सामने आते ही तो ऐसा लग रहा है कि बिहार में मानो मजाग शुर रहा है क्योंकि जमीन सर्वे शल रहा है और जमीन सर्वे की अववदी को भी विहार सरकार ने मंजूरी दी थी काबिनेट की जब आतक हुई तो दूसी तरव अगर हम बात करें तो सरकार ही जमीन जो है जिसहां पर विध्याले बना हुआ है उससे भी बेशा जा रहा है और इतना ही ने भीहार सरकार का अंचल कारिया लिए उसकी म्यूटेशन भी करता है और विधान सबा में भी इस मामले को उठाया गया है विधान सबा में भी इस मामले पर पटल पर बात हुई है तो अब देखने मारे बात हुई कि क्या इतना कुछ होने के बाद भी इस पर क्या कुछ आक्शन लिया जाता है